बात होगी भीशर गर्मी की, क्योंकि पूरे देश में गर्मी का कहर लगातार जारी है, राजिस्थान समित राजिस्थानी दिल्ली और अन्य राजियों में हालात बहुत बुरी है, राजिस्थान में तो तापमान 50 जिगरी के पार कर चुका है, जिसके चलते कई लोगों की म देश में प्रचंड गर्मी से मचा त्राहिमा मैं में भीशण गर्मी से लोग बिहार मौसम विभाग ने जारी किया रेड अलर्ट देश की बड़े बड़े हिस्से में प्रचंड गर्मी पढ़ रही है जो करूडों लोगों की सहन शक्ती की परिक्षा ले रखी है राजिस्तान के फलोधी में शनिवार को तापमान 25 डिग्री सेल्सियस तक पहुँच गया राज्यु में चार दिन में उन्निस लोगों की गर्मी के कारण मौत हुई है भीषण गर्मी ने ना सिर्फ उत्तर के मैदानी इलाकों और मध्य शेत्रों को बलकी हिमाचल प्रदेश, पुर्वुत्तर में असम और अरुणाचल प्रदेश की पहाड़ियों को भी प्रभावित किया है आएए आपको बताते हैं मई में कहा कितना रिकॉर्ड तोड तापमान दट्ज किया गया है दिले में छे स्थानों पर तापमान 45 डिग्री से अधिक दट्ज किया गया है बंगाल के कूच बिहार में 40.5 डिग्री, असम के सिल्चर में 40 डिग्री और लुंडिंग में 43 डिग्री, साथी साथ अरुनाचर प्रदेश की ईटानगर में 40.5 डिग्री और पासी घाट में 49.6 अब तक का उच्चतम तापमान दर्ज किया क्या है असम के तीजपूर में 49.5 डिग्री, मजबत में 38.6 डिग्री, धुपरी में 38.2 डिग्री, सेल्सियस मई का रिकॉर्ड तापमान दर्ज हुआ है आगरों से पता चलता है कि पंजाब, हरियान, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, गुजरात और मध्य प्रदेश में कम से कम 17 स्थानों पर अधिक्तम तापमान 45 डिग्री सेल्सियस या उससे उपर दर्ज किया गया राजस्तान में अंतररश्ट्य सीमा से सटे बारबीर में तापमान 48 डिग्री सेल्सियस तक पहुँच गया जैसलमेर में 47 डिग्री, बीकानेर में 47 डिग्री दो डिग्री और जोधपूर में 47 डिग्री सेल्सियस तापमान तर्ज किया गया मौसम विभाग के अनुसार दिल्ली, राजस्थान, पंजाब, हर्याना, चंडीगर, उत्तिर प्रदेश, मध्य प्रदेश, गुजरात, चतीजगर और महराश्ट के कुछ हिस्सों में 29 मैं तक भीशन गर्मी जारी रहेगी भीशन गर्मी का असर हिमाचल प्रदेश, असम और बेखाले के पहाड़ी इलाकों पर भी पड़ेगा भीशन गर्मी की वज़व से राजस्थान, पंजाब, हर्याना, चंडीगर, दिल्ली, पश्यमी उत्तर प्रदेश और गुजरात के लिए डेड वार्निंग जारी की गई है जो सभी के लिए गर्मी से जुड़ी बिमार्यों की बहुत अधिक संभावना का संकेत है फूर रिपोर्ट भार्ट्विड़ी पो